Hi guys, welcome back to my channel. कैसे हो आप सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो गाइस, अगर आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ नहीं हो रही है, आपके हेयर फॉल बहुत ज़्यादा हो रहा है या फिर आपकी ब्रेड काफ़ी ज़्यादा पतली है, कमज़ोर है, तो आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करूंगी कि जशन के बालों में मैं क्या चीज़ लगाती हूँ, कौन सा ऑयल लगाती हूँ, क्या मैं उसमें ऐड करती हूँ जिसकी वजह से जशन के बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हैं, इतने हैवी है और उसके बालों की लेंथ इतनी ज़्यादा लंबी है। तो चलिएगा इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, जशन को मैं शुरू से ही मस्टर्ड ऑयल लगाती हूँ। हमेशा मैंने उसके बालों में मस्टर्ड ऑयल लगाया है, इसी से उसके बाल इतने ज़्यादा हेल्दी हुए हैं, इतने ज़्यादा लंबे हुए हैं। तो इसमें मैं ऐड करती हूँ हिबिकस फ्लावर। हिबिकस आप सबको पता है कि हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है और जब हम इसे ऑयल में ऐड करके यूज़ करेंगे ना तो इसका रिज़ल्ट इतना ज़्यादा अच्छा आएगा। मार्केट में काफ़ी ज़्यादा अच्छे अच्छे ऑयल आए हुए हैं जिसमें हिबिकस ऐड होता है, क्योंकि ये हमारे बालों के लिए काफ़ी ज़्यादा फ़ायदेमंद है। तो सबसे पहले हमें ऑयल को थोड़ा सा गर्म करना है, बहुत ज़्यादा इसे हाई फ्लेम पर ही गर्म नहीं करना। और जो हिबिकस फ्लावर हमने लिया है वो इस ऑयल में ऐड कर देना है। जब इसका कलर चेंज हो जाएगा तो तब हमें गैस बंद कर देनी है और कुछ देर के लिए इसे ऐसे ही छोड़ देना है, फ्लावर को इसी में रहने देना है ताकि जो इसका असर है वो ऑयल में अच्छी तरह से आ जाए। आपको जो ऑयल अच्छा लगता है, जो ऑयल आप यूज़ करते हैं, आप उसी ऑयल में हिबिकस फ्लावर को ऐड कर सकते हैं। तो मैं शुरू से ही जशन के बालों में सरसों का तेल लगाती हूँ, मस्टर्ड ऑयल लगाती हूँ। तो मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। आप अपने बालों की लेंथ के अकॉर्डिंग ऑयल लीजिए। मैंने काफ़ी ज़्यादा ऑयल लिया है क्योंकि जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं। तो देखिए, अब मैंने गैस बंद कर दिया और फ्लावर को मैं इसी में रहने दूंगी ताकि इसका जो असर है ना फ्लावर का वो अच्छी तरह से ऑयल में आ जाए। तो आप देख सकते हैं कि फ्लावर का कलर बिल्कुल चेंज हो गया है। कुछ टाइम के लिए आपको इसे ऐसे ही छोड़ देना है। उसके बाद इसमें से फ्लावर को निकाल लेना है और जो ऑयल है वो उसे ठंडा जब तक नहीं होता, अच्छी तरह से जब ठंडा हो जाए तब हमें Oiling करनी है। इस तरह से Oiling करने से आपके हेयर फॉल की प्रॉब्लम भी ख़त्म होगी, आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी, आपके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होंगे, हैवी होंगे। बट आपको रेगुलर Oiling करनी पड़ेगी। सिर्फ एक बार Oiling करने से कुछ नहीं होगा कि मेरी वीडियो देख के आप कहें कि मैं भी एक बार Oiling कर लेती हूँ तो मेरे बाल लंबे हो जाएंगे। गाइस, किसी भी चीज़ का अच्छा रिजल्ट देखने के लिए हमें उसे रेगुलर यूज़ करना पड़ेगा। सबसे पहले तो आप हफ्ते में दो बार हेयर वॉश कीजिए, दोनों बार Oiling ज़रूर कीजिए। अपने बालों को बहुत ज़्यादा ड्राई ना रखें, रेगुलर Oiling करें और बालों को कवर करके रखें, ब्रेड बनाकर रखें, बहुत ज़्यादा बालों को ओपन नहीं रखना है। अगर आप इस तरह से Oiling करेंगे, अपने बालों की केयर करेंगे तो आपके बाल डेफिनेटली लंबे होंगे, आपके बालों की लेंथ इंक्रीज़ होगी, आपके बाल हैवी होंगे, हेल्दी होंगे, ब्रेड आपकी काफ़ी ज़्यादा थिक होगी। तो देखिए, तेल जब ठंडा हो गया तो मैंने अब जशन के बालों पर तेल लगाना शुरू कर दिया। सबसे पहले मैंने स्कैल्प पर ऑयल लगाया है।
स्कैल्प पर ऑयल लगाने के बाद साथ साथ में मुझे लेंथ पर ऑयल लगाना है। जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं तो उसके बालों में बहुत ज़्यादा ऑयल लगता है। एक तरह से हैवी हेयर Oiling उसके बालों में होती है। उसे मैं वीक में दो बार हेयर वॉश ज़रूर करवाती हूँ और वीक में दो से तीन बार मैं उसके बालों पर Oiling करती हूँ, जिस वजह से उसके बाल इतने ज़्यादा हैवी हैं, इतने ज़्यादा लंबे हैं। तो गाइज़ अगर आप भी अपने बालों की अच्छी केयर करेंगे ना तो आपके बालों को कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी, ना ही आपका हेयर फॉल होगा, ना ही डैंड्रफ होगा, ना ही आपके बाल, बालों में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। सिर्फ आपको अपने बालों की अच्छी केयर करनी है। अच्छा वाला शैम्पू यूज़ कीजिए कीजिए, कंडीशनर ज़रूर यूज़ कीजिए। इसके अलावा Oiling हमेशा अपने बालों पर करनी है, नीट एंड क्लीन बालों पर Oiling करनी है, गंदे बालों पर Oiling नहीं करनी है। और अपने बालों को कवर करके रखें, ब्रेड बनाकर रखें। अगर आप ब्रेड बनाकर रखेंगे ना तो आपके बाल इतनी तेज़ी से लंबे होंगे। Oiling करने के बाद आपको ब्रेड बना लेनी है और हर टाइम अपने बालों को कवर रखना है। इससे आपके बाल इतने जल्दी लंबे होंगे, लेंथ इतनी जल्दी इंक्रीज़ होगी। आप चाहे तो मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। मस्टर्ड ऑयल बहुत ही ज़्यादा फ़ायदे फ़ायदेमंद ऑयल है। मैं शुरू से जशन को यही वाला ऑयल यूज़ करती हूँ। इससे जशन के बालों की लेंथ बहुत ही ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है और उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो गए हैं। आप अपने बच्चों को मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं, खुद मस्टर्ड ऑयल यूज़ कर सकते हैं। इसका कोई भी किसी भी तरह का नुकसान नहीं है। बालों पर लगाने से बिल्कुल भी स्मेल नहीं आती है। कई लोग सोचते हैं कि सरसों का तेल लगाने से बहुत ज़्यादा स्मेल आएगी, तो कुछ भी नहीं ऐसा होता है, बिल्कुल भी नहीं स्मेल आती है। आप रेगुलर इसे यूज़ कर सकते हैं, हर टाइम अपने बालों पर लगा कर रख सकते हैं। एक से दो महीना इस तरह से Oiling करके देखें और अपने बालों की अच्छी केयर करें। बालों को कवर करके ब्रेड बनाकर रखेंगे तो आपके बाल तेज़ी से लंबे होंगे, लेंथ काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज़ होगी, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होंगे। तो देखिए Oiling करने के बाद मैं जशन के टेंगल्स को रिमूव कर रही हूँ। जशन के बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हैं तो टेंगल्स रिमूव करने में कम से कम आधा घंटा लग जाता है। लंबे होने के साथ साथ ना उसके बाल काफ़ी ज़्यादा हैवी भी हैं, इतने हैवी है कि हमारे हाथों में उसके बाल नहीं आते हैं, तो उसके बालों में टेंगल्स काफ़ी ज़्यादा पड़ जाते हैं। तो टेंगल्स रिमूव करने में कम से कम थर्टी मिनट्स तो लग ही जाते हैं। तो देखिए मैंने सारे टेंगल्स को अच्छी तरह से रिमूव कर दिया है। अब मुझे उसके बालों में ब्रेड बनानी है, जूड़ा करना है। जशन एक सिख बॉय है तो हर टाइम मैं उसे जूड़ा करके ही रखती हूँ। कभी भी मैंने उसके बालों को ओपन नहीं रखा है, खुला छोड़कर बिल्कुल भी नहीं रखा है। हर वक्त वो अपने बालों को कवर करके रखता है। इसके अलावा मैं उसे पटका वेयर करके रखती हूँ। तो बालों को कवर करने की वजह से, ब्रेड बनाकर रखने की वजह से भी उसके बाल काफ़ी लंबे हुए हैं। Oiling करने के बाद अगर हम अपने बालों को खुला ही छोड़ देंगे ना तो उससे बाल अच्छी तरह से लंबे नहीं होते हैं, जल्दी लंबे नहीं होते हैं। अगर हम ब्रेड बनाकर बालों को फोल्ड करके रखेंगे ना फिर बाल बड़ी तेज़ी से लंबे होते हैं।
Oiling ज़रूर कीजिए, बिल्कुल साफ़ सुथरे नीट एंड क्लीन बालों पर आपको Oiling करनी है। वीक में दो बार आपको Oiling करनी है, वीक में दो बार आपको हेयर वॉश करना है। तो गाइज़ आप भी इसी तरह से Oiling कीजिए, जो भी ऑयल आप यूज़ करते हैं उसमें हिबिकस फ्लावर को ज़रूर ऐड कीजिए, तो आपके बाल काफ़ी ज़्यादा लंबे हो जाएंगे, हेयर फॉल की प्रॉब्लम आपकी धीरे धीरे कम होने लग जाएगी। इसके अलावा आपके बालों की लेंथ भी इंक्रीज़ होगी। अगर हेयर फॉल कम हो गया, हेयर फॉल होना बंद हो गया तो बाल खुद से बढ़ने शुरू हो जाएंगे, ब्रेड काफ़ी ज़्यादा आपकी हैवी होगी, बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हो जाएंगे। तो jashan की मैं बालों की इसी तरह से केयर करती हूँ। आप देख सकते हैं कि मैंने पूरी ब्रेड बनाई है उसकी, हर टाइम उसके ब्रेड बनाकर रखती हूँ, उसके जूड़ा करके रखती हूँ। चाहे आप गर्ल हैं चाहे आप बॉय हैं, अगर आपको लंबे बाल चाहिए ना तो अपने बालों की अच्छी केयर करें। अच्छी केयर करने से आपके बाल बहुत ही जल्दी लंबे होंगे। तो देखिए jashan के बालों का मैं इसी तरह से ध्यान रखती हूँ, जिस वजह से jashan के बाल काफ़ी ज़्यादा हेल्दी हैं। तो ब्रेड बनाने के बाद इस तरह से मैंने jashan के जूड़ा कर दिया। इसके बाद मुझे उसे पटका वेयर करना है, हर टाइम उसे पटका वेयर करके रखती हूँ। तो गाइज़ अगर आप भी लंबे बाल पाना चाहते हैं, मजबूत हेल्दी बाल पाना चाहते हैं तो इस तरह से Oiling ज़रूर कीजिए। होप गाइज़ आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दे और चैनल को कर दे सब्सक्राइब। Thanks for watching.